महाराष्ट्र में निर्दलीय सांसद Navneet rana को लेकर अभी अभी एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। Navneet rana के बारे में आप सबको पता ही होगा कि इनको और इनके हस्बैंड Ravi rana को कुछ दिनों पहले मुंबई पुलिस के द्वारा गिरफ्तार किया गया था। उसके बाद से ये लगातार दो के दोनों लोग जुडिशियल कस्टडी में बंद थे। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में कल जो है इन दो के दोनों लोगों को जेल से बाहर निकाला गया, यानी कि कल दो के दोनों लोगों को रिहा कर दिया गया। और उसके बाद अब जो है Navneet rana और Ravi rana के द्वारा एक बहुत ही बड़ा खुलासा किया गया है। आपको बता दूं कि Navneet rana को कल जेल से निकालने के जस्ट बाद लीलावती हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया। वहां पर उनकी जो है चेकअप किया गया। बताया जा रहा है कि जेल में सही से उपचार ना मिलने की वजह से उनकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जिसको देखने के बाद Ravi rana ने जेल के पुलिसकर्मियों के ऊपर कई बड़े आरोप लगाए। उनके द्वारा जेल के ऑफिसर्स के ऊपर कई बड़े आरोप लगाते हुए बोला गया कि जानबूझकर सांसद का सही से ध्यान नहीं रखा गया। Navneet rana ने बोला था कि उनकी हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही है, लेकिन उसके बावजूद भी जानबूझ के उनका चेकअप नहीं कराया गया, जानबूझ के उनका इलाज नहीं कराया गया, जिसकी वजह से Navneet rana की हालत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई। मतलब कि यहाँ पे Ravi rana के द्वारा सीधे सीधे जेल के अधिकारियों के ऊपर कई बड़े संगीन आरोप लगाए गए हैं। साथ में ही आपको बता दूं कि Navneet rana से मिलने के लिए बीजेपी नेता किरीट सोमैया लीलावती हॉस्पिटल में पहुंचे थे। वहां पर उन्होंने उनसे मुलाकात किया और साथ में ही उन्होंने भी कई बड़े आरोप यहाँ पे पुलिस वालों के ऊपर लगाए हैं। देखते हैं आने वाले टाइम पे इस पर क्या अपडेट आती है। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? बाय the way आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।